हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग ये बात करने वाले हैं कि 12th कॉमर्स के बाद कौन-कौन से कैरियर स्कोप हैं। तो चाहे आप cbse बोर्ड से अभी जस्ट पास आउट हुए हैं, चाहे यूपी बोर्ड से, चाहे icse बोर्ड से, किसी भी बोर्ड से आपने अगर अपना 12th कॉमर्स स्ट्रीम से किया है और आप ये सोच रहे हैं कि इसके बाद हम क्या-क्या कर सकते हैं, उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम लोग आज डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम अपने हायर स्टडी के लिए इंटरमीडिएट के बाद बहुत सारे कोर्स में एनरोलमेंट कराते हैं और बहुत सारे करियर स्कोप ऐसे हैं कि हम अगर 12th के बाद अच्छे डिसीजन नहीं लेते हैं तो उसके बाद हमें बहुत ज़्यादा पछतावे करने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो एक ऐसा हम आज गाइडेंस प्रोवाइड करने जा रहे हैं जिससे आप इस वीडियो के अंत में ये डिसाइड करने में सक्षम हो पाएंगे कि मैं 12th कॉमर्स के बाद कौन से स्ट्रीम या कौन से कोर्स के तरह परस्यू करूँ। तो इसके लिए सबसे पहले जो 12th कॉमर्स के बाद हमारे इस स्लाइड में पहला कोर्स आता है वो कोर्स है BCom. जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपना 12th कॉमर्स स्ट्रीम से किया है तो अगर आप अपना ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो सबसे जो एक ऑर्डिनरी कोर्स माना जाता है या जो ये कह सकते हैं कि 12th कॉमर्स के बाद जनरली लोग करते ही हैं ग्रेजुएशन में, वो BCom करते हैं। इसका फुल फॉर्म की बात किया जाए तो बैचलर इन कॉमर्स, और जो भी आपने 12th में पढ़ा है उसके थोड़े से एडवांस लेवल पे सारे सब्जेक्ट होते हैं। 3 साल का ये कोर्स होता है और अगर आप किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करते हैं तो इसको सेमेस्टर वाइज डिवाइड कर दिया जाता है। अगर किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से करते हैं तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी में इसको ईयरली एग्जामिनेशन के बेस पे भी रखा गया है और बहुत सारी यूनिवर्सिटी में इसको सेमेस्टर वाइज भी कर दिया गया है। जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कह सकते हैं, उसके तहत जब ये कोर्स बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में परस्यू करेंगे आप तो उस टाइम लगभग सारे यूनिवर्सिटी में इस कोर्स का ड्यूरेशन जो है वो सेमेस्टर वाइज ही कर दिया जाएगा। मतलब कि साल भर में आपको 2 परीक्षाएं देनी रहेंगी छः-छः महीने का, सेमेस्टर 1 सेमेस्टर 2 के हिसाब से, और उसको आप क्वालिफाई करेंगे तभी आपका एक साल क्वालिफाई होगा। तो ये BCom है। अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो BHU, Allahabad university, इसके अलावा दिल्ली यूनिवर्सिटी, jnu, बहुत सारी यूनिवर्सिटी आपके लिए ऑप्शन है, या किसी प्राइवेट college में भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो वहाँ भी ले सकते हैं। BCom ऑनर्स जो होता है उसमें लगभग जहाँ पे भी ऑनर्स हो रहा है वहाँ सेमेस्टर वाइज ही चलता है और M I A S, management, communication skill, उस तरीके के कुछ जो सब्जेक्ट होते हैं वो एक्स्ट्रा जुड़ जाते हैं और थोड़ा सा उसकी हाई एंड की कोर्स हम लोग कह सकते हैं कि वो हो जाता है। बाकी BCom भी आप सिंपल BCom भी कर रहे हैं तो उसमें कोई दो राय नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके साथ साथ इसके BCom में ही स्पेशलाइजेशन का चलन आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है। जैसे BCom आपने IT में कर लिया, फाइनेंस में कर लिया, टैक्सेशन में कर लिया, तो ये सारी डिटेल है BCom के बारे में। तो सबसे अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है कि 12th के बाद क्या करें तो शांति से आप BCom कर सकते हैं।
इसके बाद जो कोर्स आ रहा है बीबीए, जिसका फुल फॉर्म है बैचलर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव। इसका मतलब ये है कि bachelor in business administration course जो है ये भी एक बहुत पॉपुलर कोर्स है और अगर आने वाले साल में आप अपने आप को मैनेजमेंट की फील्ड में देखते हैं, हायर इंस्टीट्यूट से आप एमबीए करना चाहते हैं या अंडर ग्रेजुएशन के टाइम में ही आप बैचलर बिजनेस की जानकारी लेना चाहते हैं, तो उसके लिए जो आपका कोर्स है वो बीबीए है, तो आप बीबीए भी कर सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो college हम लोगों ने देखा है, बीबीए एक प्रोफेशनल कोर्स है और इसके लिए मैक्सिमम जो कोर्स कराने वाली यूनिवर्सिटी हैं या college हैं वो प्राइवेट college ही होते हैं और जिसकी फीस पचास हज़ार से साठ हज़ार पैंसठ हज़ार सालाना होती है। अगर हम लोग सेमेस्टर की बात करें तो तीस पैंतीस हज़ार रुपये फीस होती है। बीबीए के बाद आप बहुत सारे कंपनी में placement भी ले सकते हैं, उसके बाद एमबीए भी कर सकते हैं। अगर आप आईआईएम से एमबीए करना चाहते हैं तो उसके लिए कैट एग्जाम दे सकते हैं या किसी और एनआईटी college वगैरह से करना चाहते हैं तो कैट के अलावा जी मैट और मैट जैसे एग्जाम होते हैं, तो उन सारे एग्जाम की तरफ आप बढ़ के आप आगे चल के एमबीए भी कर सकते हैं। तो ये बीबीए कोर्स का पूरा एक ओवरव्यू हो गया। इसके बाद जो आप कोर्स कर सकते हैं वो है चार्टेड अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरी। जी हाँ दोस्तों, ये कोई इस तरीके से हम लोग कोर्स नहीं कह सकते हैं। ये जो institute of chartered accountants of India है उसके अधीन ये कोर्स होते हैं। जैसे कि आपने ट्वेल्थ पास किया तो इससे पहले क्या होता था कि आपको सीए फाउंडेशन का एग्जाम देना होता था, जिसको हम लोग सीपीटी कहते थे, कॉमन प्रोफिशिएंसी टेस्ट। लेकिन अब ये फाउंडेशन के नाम से हो गया है। तो आप सीए अगर बनना चाहते हैं तो फाउंडेशन क्लियर करना होगा, ट्वेल्थ के बाद ही आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। लगभग दस से ग्यारह हज़ार रुपये का चार्ज होता है। इंस्टीट्यूट से आपको बुक आ जाएंगी, पढ़ के आप एग्जाम दे देंगे। उसके बाद सीए इंटर होता है, सिर्फ उसके बाद सिर्फ सीए फाइनल होता है और इसमें आर्टिकलशिप भी होती है तीन साल की। तो उस हिसाब से आप सीए के कोर्स को भी परस्यू कर सकते हैं। लेकिन जो सीए है अभी जैसे अंडर ग्रेजुएशन की कोर्स की बात की जाए तो इसे थोड़ा सा ये डिफरेंट है। और हाल ही में सीए कोर्स को भी एक पीजी डिग्री के इक्विवेलेंट शायद कर दिया गया है। तो आगे चल के आप अगर सीए कर चुके हैं तो वो इक्विवेलेंट हो जाएगा आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के। लेकिन हम अभी सिंपली ये समझेंगे कि 12th कॉमर्स के बाद आप किस किस फील्ड की तरफ जा सकते हैं। तो चार्टेड अकाउंटेंट और चार्टेड अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरी दो चीज़ें हैं, सीए और सीएस। इसके लिए आप इंस्टीट्यूट का रजिस्ट्रेशन करा के बुक्स आपके पास आ जाएंगी, पढ़ के आप एग्जाम दे सकते हैं। सारे मॉड्यूल लिखे होते हैं और वीडियो से भी आप सर्च कर सकते हैं कि सीए और सीएस का एग्जाम क्या होता है। बहुत सारे चैनल पे वीडियो पड़ी हुई हैं। किसी कोचिंग का भी आप मदद ले सकते हैं और कोचिंग के अलावा आप खुद से सेल्फ स्टडी से भी आराम से क्रैक कर सकते हैं। इसके बाद एक बहुत ही प्यारा और प्रचलन में कोर्स जो अभी है वो bca है, बैचलर इन computer एप्लीकेशन। इसमें एक आपको ओवरव्यू जो होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, मतलब आप computer में स्नातक हो जाते हैं, ग्रेजुएट हो जाते हैं और इतनी आपके अंदर स्किल्स और क्षमता आ जाती है कि आप ट्वेल्थ तक के computer साइंस को पढ़ा सकते हैं। बहुत अच्छी अच्छी कंपनी में आप placement भी ले सकते हैं, जैसे कि टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, इन्फोसिस हो गया, कॉग्निजेंट हो गया, एम्फेसिस हो गया। इस तरीके की जो भी कंपनी है उसमें तीन चार पाँच लाख तक के छः सात लाख आठ लाख तक भी आप पैकेज एक नॉर्मल college से ले सकते हैं।
इसमें आपको जो मेन पढ़ाया जाता है वो Programming स्किल्स पे आपका कमांड कराने की कोशिश करता है ये कोर्स। DSA वगैरह का भी रोल बहुत ज़्यादा रहता है, dbms जैसे सब्जेक्ट जो होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम और इन सारी सब्जेक्ट को भी आप अच्छे तरीके से इसमें कवर करते हैं। ये bca जो है इसमें एक लिमिटेशन है कि अगर आपने 12th कॉमर्स से किया है और अगर आपके 12th में मैथमेटिक्स नहीं रहा है तो उसके लिए आपको अच्छे college में एडमिशन मिलना थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। लेकिन उसका एक सोल्यूशन है कि आप डिस्टेंस लर्निंग से कर सकते हैं, जैसे कि इग्नू से कर सकते हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटी डिस्टेंस लर्निंग में इंटीग्रल यूनिवर्सिटी है, सुभारती यूनिवर्सिटी है, तो इस तरीके की यूनिवर्सिटी से भी आप अपने bca को कंप्लीट कर सकते हैं। काफ़ी कम फीस में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा और तीन साल का ये कोर्स होता है। और कंप्यूटर एप्लीकेशन का आप सभी लोग जानते ही हैं कि आज जो एरा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग का एरा है, तो इसमें bca भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो थोड़ा सा भी आपको कंप्यूटर इंडस्ट्री में अगर इंटरेस्ट है, कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है, तो आप bca कोर्स को कर सकते हैं। इसके अलावा एक पॉइंट मैं बताना आप सभी को भूल गया, 12th कॉमर्स में अगर मैथमेटिक्स है तब तो ठीक है, नहीं है तो अगर आपने 12th में कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट लिया है तो भी आपको अच्छे college में bca में एडमिशन मिल जाएगा। कुछ college ऐसे भी हैं जो कि वहाँ स्ट्रीम नहीं देखा जाता है, लेकिन मेनली रेप्यूटेटेड जो इंस्टीट्यूट होते हैं वो डिमांड करते हैं कि 12th में आपकी मैथमेटिक्स हो या कंप्यूटर साइंस हो, और नहीं तो आप डिस्टेंस एजुकेशन के थ्रू कर सकते हैं। बहुत सारे डिस्टेंस एजुकेशन की जो यूनिवर्सिटी और college हैं वो आपको बिना मैथमेटिक्स के ही एडमिशन दे देंगी। बीए ऑनर्स कर सकते हैं इकोनॉमिक्स में, जिसका भी बहुत ज़्यादा स्कोप है, आगे चल के एमए इकोनॉमिक्स कर सकते हैं। और इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन होने के बाद आप बहुत सारे फील्ड में जा सकते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स के टीचिंग फील्ड में आप जा सकते हैं, यूपीएससी में इकोनॉमिक्स ऑप्शनल को पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा भी एक बहुत अच्छे आप अर्थशास्त्री बन सकते हैं और स्कोप की कमी नहीं है, तो बीए ऑनर्स भी आप कर सकते हैं इकोनॉमिक्स से। इंटीग्रेटेड लॉ प्रोग्राम जिसको हम लोग BCom एलएलबी कहते हैं, हर यूनिवर्सिटी में अभी ये अवेलेबल नहीं है, लेकिन बहुत सारी यूनिवर्सिटी आपको अवेलेबल कराने लग रही हैं। तो BCom के साथ साथ आपको एलएलबी की भी डिग्री मिल जाएगी। इसका जो ड्यूरेशन होता है वो पाँच साल का होता है, तो मतलब एक साल आप इसमें अपना बचा लेंगे। तो साथ ही साथ आपको BCom की भी डिग्री मिल जाएगी, तो जो आपने 12th कॉमर्स में पढ़ा है उसके रिसोर्सेज को भी आप यूटिलाइज कर लेंगे, और एक आप लॉ मतलब विधि में भी आप ग्रेजुएट हो जाएंगे, जिसके लिए भविष्य में अगर आपको यूपीपीसीएस जैसे एग्जाम में रजिस्ट्रार पोस्ट के लिए बैठना है, जज बनना चाहते हैं, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा इसका रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है और काफ़ी हेल्पफुल होता है। लॉ ग्रेजुएट कहीं ना कहीं आज एक अच्छा कैरियर देख पा रहे हैं। इसके साथ ही साथ एक जो इंटीग्रेटेड लॉ प्रोग्राम है वो BBA-LLB भी है। तो ये जो पहले वाले कोर्स में जो मैंने बताया कि BCom एलएलबी, उसके साथ ही साथ मैंने दूसरे वाले कोर्स में बताया BBA-LLB। तो एलएलबी की डिग्री तो आपको मिलेगी ही इंटीग्रेटेड डिग्री, उसके साथ आप पहले वाले सिस्टम में देख सकते हैं कि BCom की डिग्री आपको मिलेगी और दूसरे वाले में BBA की डिग्री मिलेगी। तो दोनों एक तरीके का ही है, थोड़ा बहुत चेंजेज होता है। तो आप जिस भी फील्ड में इंटरेस्टेड हो आप BCom एलएलबी कर सकते हैं और BBA-LLB कर सकते हैं। बहुत सारे college यूनिवर्सिटी और प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ये कोर्स आ चुका है।
नेक्स्ट जो है मास कम्युनिकेशन और जर्नलिज्म में आप अपना कैरियर देखते हैं तो उसके लिए भी आप बीजीएमसी जैसे कोर्स को कर सकते हैं। और वहाँ पे आप जैसे आप मीडिया में पत्रकार बनना चाहते हैं या जर्नलिज्म में आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं। कोई भी आपके कॉमर्स का जो सब्जेक्ट है रुकावट नहीं बनेगा। तो इतना कोर्स मैंने बताया। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप ग्रेजुएशन नहीं करना चाहते हैं या पढ़ाई आगे पूरा नहीं करना चाहते हैं तो आप वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। तो आज लगभग बहुत सारे एग्जाम हैं जहां पे आपको सिर्फ ये देखा जाता है कि आप ट्वेल्थ पास हैं कि नहीं। ssc की जैसे CHSL एग्जाम है, MTS एग्जाम है, इस तरीके की एग्जाम के लिए आप एयरफोर्स के वाई ग्रुप, अब तो अग्निवीर हो गया है, तो इससे पहले जो होता था अगर फुल ड्यूरेशन का होता था तो उस टाइप के भी एग्जाम में यूपी पुलिस कांस्टेबल है, तो जो भी ट्वेल्थ लेवल पे वैकेंसी आती है उसको आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैंने आप सभी को बता ही दिया कि bca कैसे कर सकते हैं, BA कैसे कर सकते हैं, BBA-LLB, इसके अलावा BCOM LLB और जितने भी कोर्स इसके अंदर आते हैं, CA CPT के बारे में भी मैंने चर्चा कर लिया। तो कॉमर्स के आप स्टूडेंट हैं तो इस तरीके से आप अपने करियर को परस्यू कर सकते हैं। और जितने भी कोर्स को मैंने यहाँ पे आप सभी को डिस्कस किया है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ये कोर्स रेलिवेंट है और विश्वास मानिए इन सारे कोर्सेज को करने के बाद ऐसा आपको कभी भी आपके करियर में प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। आगे इसी तरीके की और वीडियो देखने के लिए आप कमेंट कर सकते हैं, जो भी कैटेगरी में आपको वीडियो चाहिए कमेंट करके बताइएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना रखते हैं, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।